हलो फ्रेंड्स वल्कम तू माई यूटूब चैनल सु गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका राजिस्तान पी टी टी का एक्जाम होने वाला है नौ जून दो हजार चौविस को उसी के जनरल हिंदी के टॉप मुस्ट इंपॉर्टेंट कोस्ट करने वाले हैं तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और जरूर करें और जो भी मारे नए बच्चे हैं जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइ काम आयोजित किया जाएगा आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ पांच दिन सेस हैं तो आज मैं आप लोगों के लिए जर्नल हिंदी के कुल 50 कोईसंस लेकर आया हूँ अगर आप लोगों ने इन 50 कोईसंस में 45 कोईसंस के सही जवाब दिये तो आप लोग समझ लीजेग जरिनल हिंदी की जवाब लोगों की तैयारी है वो काफी हर तक अच्छी है तो खुद से प्रियास कीजिएगा इन सबी कोईस्टन्स के आंसर देने का दो से तीन सेकेंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूँगा सेसन को सियर कर दीजे गवर आप लोगो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए आज के सेसन में पहला कोईस्टन्स हमारा है कामाईनी के रचना कार कौन है प्रसाथ, पंत, निराला, महादेवी, बरमा पताए कि आंसर होगा कामाईनी के रचनाकार कौन है तो जोबे ब्यारती ए आप्शन्स की और जा रहे हैं वो सबी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे परसाथ कामाईनी के रचनाकार हैं परसाथ अगला कोशन पानी पानी होना इसका अर्थ क्या होता है अत्यंत लज्जित होना बाड में घिर जाना अत्यदिक प्रसन होना डिहत दुखी होना पानी पानी होना इसका अर्थ क्या होता है यह आपको बताना है जल्दी से आंसर दिये सभी बच्चे मोहावरे, लोक्तियां, अर्थ, एक ही बात होती है, कन्फ्यूज होने की जरूरत नहीं है, हो सकता है कि पेपर में पोच लिया जाए कि पानी पानी होने का मोहावरा क्या होगा, तो आप कन्फ्यूज हो जाएं, तो पानी पानी होना इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ ह हुना यानि ben आप सार्व वह सभी लोग बिलकुल सही हो जाएंगे अ हम नैस को सन देखे हैं सब्ड़ चर्च किया सागर किस प्रकार का सब्द है रूड योगिक योगघ्रून अकरमख कि जल्दी से आउर दिए सभी वच्च इस डया सागर किस प्रकार का सब्द है दया सागर जो है न ये एक योगिक सब्द है तो वी आप्शन्स जो लोग बता रहे हैं वो सबी लोग बिलुकुल सही हो जाएंगे गायस अगला कोशे नमरा है कल्पना से अधिक के लिए एक सब्द क्या होगा काल्पनिक, आकाल्पनिक, कल्पना तीत, कल्पित बहुत important questions है पेपर के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व है फाइब इस्टार लगा लिजए इस questions पर कल्पना से अधिक के लिए एक सब्द क्या होगा कल्पना से अधिक के लिए एक सब्द होता है कल्पना तीत, यानि सी options जो लोग बता रहे हैं अच्छे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी ना इस questions देखेगा 55 questions है guys निम लिखित में से कौन सा सब्द अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है कौन सा ऐसा सब्द है जो कि अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है ये आपको बताना है तो मैंने आप लोगों को कई बार बता है कि starting का जो सब्द होगा वो आपका उपसर्ग होगा और last वाला जो सब्द होगा वो आपका प्रते होगा पूछा क्या जा रहा है कि आप उपसर्ग से निर्मित नहीं है आप देखिए अप बाद ये भी अप उपसर्ग से निर्मित सब्द है starting का सब्द देखिए अप निकल रहा है अपकरती इसमें भी अप है अपकरम इसमें भी अप है लेकिन अधिगम जो है ना ये अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है तो B options जो लोग बता रहे हैं अच्छे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चले वरते नैस कोईशन्स की और 56 कोईशन्स हमारा है निम्ल लेखित में से किसकी वरतनी सुद्ध है तो देखिए यहां पर आपको सुद्ध वरतनी की पैचान करनी है बताएए क्या अंसर होगा अनुगरहित पेपर में सबसे ज़्यादा बार यह वरतनी यह और पोजनी है सबसे ज़्यादा बार पोच जाती है तो अनुगरहित लिखने का जो तरीका है न वो यह रहा तो D-Options जो आपका करेक्ट हो जाएगा पोजनी भी लिख लिएगा कैसे लिखा जाता ठीक है next question देखें कर सबसे next questions हमारा है ब्रजभासा हिंदी की किस उपभासा की प्रसिद्व बोली है पूर्वी हिंदी B.A. पाश्मे हिंदी C.A. पाडे हिंदी D.A. बिहारी हिंदी ब्रजभासा हिंदी की किस उपभासा की प्रसिद्ध बोली है ये आपको बताना है ब्रजभासा हिंदी की पश्मी हिंदी की प्रसिद्ध उपभोली है आप्शन नमर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे नैस को उसे न देखेगा सभी बच्चे अन्ना भाव किस प्रकार का समास है तत्पुरू समास अब्वाव समास करमदार समास या दूंद समास अन्ना भाव जल्दी से अंसर देज़े सभी बच्चे अन्ना भाव किस प्रकार का समास है आपको पताना है अब ध्यान पुरूग मेरी बात को सुनियेगा ठीक है टाइम तो मैंने आप लोगों को दे दिया आंसर चूज करने के लिए अब देखिए इसमें अन्ना तो अलग है और भाव अलग है ठीक है दोनों जो हैं वाके अलग ह हैं दोनों को आपस में जोड़ दिया गया क्या बना अन्ना भाव ठीक है इसलिए इसकोसिंस का सही जवाब हो जाएगा तत्पुरूष समास जब भी दो सब्द अलग हो और दोनों को जोड़कर एक नया सब्द बन जाए वह आपका तत्पुरूष समास होता है ऐसे आप प पंच वट्ठी द्यानपूरबद को सब्सक्राशन को देखें फिर आप तो पंच वट्टी यह संख्य वाची सब्द हैं अन्यिन आपकार सम्द संदी बिसर्ग संदी बियंजन संदी या इन में से कोई नहीं बताए ऐसे निस्फार निस्फल बैंजन संदी संदी पुलकार की संदी है देखिए जब आप इसकी संदी करेंगे ना तो इसकी संदी क्या होगी नी धनफल ये इसकी संदी हो जाएगी तोडने पर इसकी संदी ये हो जाएगी नीधनफल यह विसरग वाले आपका देख रहे हैं इस प्रकार से कर सकते और निस्पल जो है ये फाल स्काफी इंपॉर्टेंट है इस पर आप 5 इसटा लगा सकते तो वी अप्सन जोई आपका करेक हो जाएगा विसरक संदी हो जाएगा विसरक वाले निसान दिवास तोड़ना सीख लिए संदी तो आप यू उड़ा देंगे बिलोंग शब्द हो या विप्रित आर्थक सब्द हो दोनों एक ही चीजे हैं कन्फ्यूज होने की जरूरत नहीं है आप लोगों को आरो का विप्रित आर्थक सब्द क्या होता है अब रो होता है यानि ए ओप्संस जो आपका करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे लंबोदर किस प्रकार का सब्द है योगरून योगिक इन में से कोई नहीं जल्दी से आंसर देजिए सभी बच्चे देखे लंबोदर जो है न ये एक योगरून सब्द हो जाएगा तो वी ओप्संस जो आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि लंबा उदर है जिनका अगला कोशन क्या है कि चुहे का बच्चा बिल ही खोदता है का क्या अर्थ है क्योंकि चुहे का बच्चा बिल ही खोदता है इसमें ये का जा रहा है क्योंकि चुहे का बच्चा है वो बिल ही खोदेगा ना क्योंकि वो अपने जाती सुवाव नहीं छोडता है क्योंकि चुहा जो है वो भी बिल खोदता है और चुहे का बच्चा वो भी बिल खोदता है क्योंकि यहां पर जो बात हो रही है बच्चे की बात हो रही है तो चुहे का बच्चा जो भी बिल खोदता है तो यह अपने जातित सुवाव को नहीं छोड़ता है यह आपको ध्या चले वरते नेस कोईसेंस की और नेस कोईसेंस देखें का सभी बच्चे अगला कोशन क्या है जो वस्तु व्यक्त या परस्थितियां इस्थाईवाओ को जागरत करती हैं उन्हें क्या कहते हैं विभाओ उत्प्रेरक्ट अनुभाओ संचारी जो वस्तु व्यक्तिया परस्तितियां इस थाई वाँ को जागरत करते हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें हम कहते हैं विभाव यानि ए ओप्संस जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे धर्मा धर्म में कौंसस समास होगा धर्मा धर्म में कौंसा समास होगा तो धर्मा धर्म धर्म या अधर्म आप लोगों ने कई बार देखा होगा बहुत सारे सब्द ऐसे होते हैं जिनमें बीच में एक योजक चिन नहीं होता है और फिर भी वो आपका दुन्द समास होता है जहां बहुत से ऐसे सब्द होते ह जिनमें बीच में योग चिने नहीं होता है फिर भी वहाँ पर दुन्द समास होता है तो धर्माधरम में कौन समास हो जाएगा दुन्द समास हो जाएगा तो आप इसे आप नोट कर लिए किसी कॉपी पर क्योंकि ये कोईशन जो है बहुती जादा इंपोर्टेंट है और आपको बताना है तीका का परियाय बचित सब्ध क्या होता है जल्दी से अंसर देज़े सबी वर्चे चले next questions की और बढ़ते हैं अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे उल्लू का तस्सम सब्द क्या होगा जल्दी से आंसर दें सभी बच्चे उल्लू का तस्सम सब्द क्या होता है मैंने आप लोगों कई बार बताया है कि जो सब्द संस्क्रत भासा से निकलेों वह तस्व उलुक्त से ओल्रुग्त क्या होगा उलुक क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा उलुक यानि की ऐसी उफस्व ऑठीश सी पूरभी हिंदी की बोली नहीं है अबदी, बगेली, मालवी या 36 गड़ी निम्ल लिखित में से कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है यह आपको बताना है जो भी 31 सी आप्शन्स की और जा रहे हैं वो सबी लोग विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे मालवी बच्चों अगला कोशन देखेगा निम्ल में से कौन सा बादल का परियावाची है अम्बुत, बलाहक, जीमूत यह सबी बालक के, सोरी, बादल का परियावची अम्बुत भी होता है बलाहक भी होता है और जीमूत भी होता है इसलिए इस questions का से जवाब हो जाएगा option number D ये सबी Guys अगला question राहत का बिलोम शब्द क्या होगा प्रकोब, तसली, कष्ट, दुखी राहत का बिलोम शब्द क्या होता है राहत का बिलोम शब्द होता है प्रकोब यानि कि A options जो आपका बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question आपके स्क्रीन पर सातत्य का बिलोम क्या होता है असत्य, आसत्य, तारत्य में सत्य की चिर्टनता सात्य का बिलोम क्या होगा आसत्य, यानि V options जो आपका ये बिल्कुल correct हो जाएगा So guys अगला question मचली का तस्सम सब्द क्या होता है ऑएसे सब्द संस्क्रत भाषा से लिए गए हों असलि का तस्सम सब्द क्या होता है ME, मरस्य, मिनाप्चि, या मिनेप्च जलदि से आंसर देज़े सबी बच्चे मचली का तस्सम सब्द क्या होगा संस्क्रत भाषा का सब्द मरस्य हो जाएगा यानि वी ओप्शन जो लोग बता रहें वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे नैस कोश्चन समरा है प्रति हिंसा में कौन सा उपसर्ग प्रियोक्त हुआ है प्रति हिंसा में स्टार्टिंग का सब्द प्रति उसा में प्रति यह आपका प्रति हो जाएंगे सब्सक्राइब इस अब तर्फ्चे का संदी प्छेथ यह आपको बताना है तो विद्याधन अर्थी यह विद्यार्थी का संदी प्छेथ हो जाएगा ठीक है और अक्षर पेपर में पूछ लिया जाता है कि विध्यार्थी में प्रियुक्त संदिक क्या होगी क्योंकि विध्याधन अर्थी ठीक है यहां पर क्या बताया जा रहा है घा है इसको बड़ा आ माल लिया जाएगा इसको छोटा आ माल लिया जाेगा तो बड़ा प्लस छोटा वड़ा क्या होता है बड़ा आ होता है और इसमें कौन संद्धी हो जाएगी इसमें हो जाएगी दीर गोण सवरसंदी तो ये भी आपको धियान रकना है क्योंकि पेपर में कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है अगला कोशन क्या है कि सनमार्ग का समास विग्रे क्या होगा सनमार्ग का समास विग्रे क्या होगा जल्दी से आंसर दिए समय बच्चे सत है जो मार्ग देखी जब आप इसे तोड़ेंगी तो संड़ मार्क का संध्विच्छेत क्या होता है सत धनमार्क यानि सत धनमार्क ऐसे ऐसे भी आप पता कर सकते हैं कि अगला क्शेत क्रिछो. वे उप्सन क्क्षों हो आप्त हो जाएका citizens. दिख्षित के माध्यमसे भी पता कर सकते हैं और प्रैक्टिस करके हम बहुं हना समास विग्रहे होड़ा अगला कोशन सेड़े। क्या है व्धित कि जो बात सब् सब्सक्राइब में अच्छी तरह बैठ घ़ो है तुद उप्योग का अगलास? इस हिर्दे में हिर्दे अर्द इन में से कोई नहीं बताएं क्या अन्सार होगा जो बात हिर्दे में अच्छी तरह बैट गई हो इसके लिए उप्युक्त सब्सक्राइब क्या होगा हिर्दे में आप्शन अमबर वी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा बच्चों अगला कोईशन देखेगा सभी हाथ मलना मुआवरे का सही अर्थ क्या होगा पश्चा ताप करना हाथ में दर्द होना लाब होना हानी होना पश्चा ताप करना इसका मुआवरा क्या होगा जल्दी से आंसर दीजे सभी वच्चे हात मलना मौवरे का अर्थ क्या होगा माल लिजे से आप इंट्रेमीडिय की परिच्छा दे रहे हैं ठीक है अब आपने पांच शे साथ में तक कुछ भी नहीं पड़ा और आप एक्जाम की समय पढ़ रहे हैं तो आप सोच रहें कि कास पढ़ लिया होता तो आज पस्ता नहीं रहे होते यानि पश्याताप करना और अप्शन नमर ए जो है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा हात मलना क्योंकि जो टाइम निकल चुका है वो टाइम थोड़ी आ जाएगा वो टाइम निकल चुका है अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे नेस कोशन है कि तारे गिरिना मुआवरे का सही आर्फ क्या होगा बड़ा काम करना चिंतित रहना मुसीवत में फसना खाली बड़े रहना तारे गिरिना इसका मुआवरा क्या होगा जल्दी से आंसर दीए सोई बच्चे तो तारे गिरिना इसका मौवराजा चिंतित रहना आप्शन अमर वी जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे अगला कोशन देखेगा स्रंगार रसका इस्थाई भाव क्या होता है बाई निर्वेत शोक रतिया घ्रणा स्रंगार रसका इस्थाई भाव क्या होता है यह आपको बताना है स्रंगार रसका इस्थाई भाव होता है रति तो सी ओप्शन जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा निर्वेत का इस्थाई भाव क्या होता है निर्वेत जो यह सांतरस का इस्थाई भाव है और शोक का इस्थाइबाओ क्या होता है कि ये करुन रस का इस्थाइबाओ है और घ्रणा जो है ना ये भीवत्तत रस का इस्थाइबाओ है तो ये भी आपको ध्यान में रखना है छोटी छोटी जो बाते हैं इन्हें आपको ध्यान में रखनी है अगला कोशन देखेगा सभ समस्राइक परकार का चंद हैं मात्रिक वानिक मुक्त शंद इन मेंसे कोई नहीं जल्दी से अंसर देए सभी बच्चे छपाई जो हो है ना यह एक मात्रिक छंद है आप्शन नमर ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिलुकुल करेक्ट हो जाएंगे नैस कोशन देखेगा सभी बच्चे इसकंद गुप्त किसकी नाट करती है जैसंकर परसाथ हरी कृष्म प्रेमी लक्षमी नरायन मिस्र मोहन राकेस इसकंद गुप्त किसकी नाट करती है इसकंद गुप्त जो है ना यह जैसंकर परसाथ की नाट करती है आप्शन नमर ए जो है आपका यह बिलुकुल करेक्ट हो जाएगा आप चले बरते नमीद में स्केह और्ट कोईस्टनर को सिंस काओ ऑगला कोशन दखेगा सभी थ्यूज्ट रिंद में किसकी नार्ट करती है जैसंकर परशाण मंखनला चत्रोवेधी मादोसुकल जगदीश चंदर माथू समे कर दो अगला कोशन बादल राग किसकी लंबी कविता है जैसंकर परसाथ निराला नागारुजुन मुक्तिवोध तो ये निराला की सुरकांग तिर्पाथी निराला की कविता है परसन संख्या 85-86 निमलिकत प्रतेक वाक्य के नीचे चार विकल्प दिये गए हैं उनमें कोई एक विकल्प उक्त वाक्य का सुद्ध रूप है उसका चैन करना है आप लोगों को ठीक है अब देखे ध्यान पूर्वग मेरी बात को सुनेगा इधर आज कल ब्रश्टाचार ब ब्रश्टाचार बहुत है यह आपका सुद्ध सब्ध हो जाएगा तो सी आपका करेक्ट हो जाएगा इसकी वास्तेवी कारण क्या है इसका सुद्ध सब्ध क्या होगा इसका सिंबल से आसानी से आप बता सकते हैं इसका वास्तेवी कारण क्या है यह आपका सुद्ध एक नाइस को संदेगे का सभी वच्चे मोर नाच रहा है इस वाक्य में मोर क्या है भाव वाचक संग्या व्यक्ति वाचक संग्या जाति वाचक संग्या मोर नाच रहा है तो मोर नाच रहा है और व्यक्ति देख रहा है तो जारसी बात यहां हो जाएगा जाती बचक संग्या यह उप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा नाइस को सेंदेगा सभी बच्चे निम्ल लेखेत सब्दों में कौन सा असुद्ध सब्द है चल रहा है कि उज्वल भी सही है ब्याकरण भी सही है और करतक दों सही है लेकिन शाताब्दी जो है ना शाताब्दी यह बिल्कुल गलत हो जाएगा तो सी ऑप्शन जो आपका यह बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चले बढ़ते हैं नैस कोशन्स की और अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे वहाँ कैसा व्यक्ति है जो अभी तक आया नहीं है किस प्रकार का वाक्य है सरल मिस्र सेयुक्त इनमें से कोई नहीं क्या बोड़ रहा है कि वहाँ कैसा व्यक्ति जो अभी तक आया नहीं तो एक और इक कैसा बिकति है जोओ भी तक आया नहीं आपने किसी काम के लिए भेगा उसको पैसे भी दिए आप ने कोई मगाई और वह व्यक्ती आया भी नम पैसे चलड़ा है और वयक्ति का भी पता चल रहा है तो कई चीज़ों का पता चल तो यहां बुस्ट हो जाएगा तो मिस्त्र वि ओस्स करेक्ट हो जाएगा थीक अगला कोशन देखेगा सभी वच्चि in व्याक्रण के लिए एक सुझ क्या होता है तो व्याकरण के लिए आचार के लिए एक शब्द क्या होता है जल्दी से आंसर दिए सही वच्चे व्याकरण के आचार के लिए एक शब्द होता है व्याकरण यानि सी ओप्सन जो लोग बता रहे हैं वो वच्चे बलुकुल करेक्ट हो जाएंगे का या कि अगला कूरिषिन के पुत्र के लिए एक सब्द क्या होता है कर लिए कि ओन्ती के पुत्र के लिए कोन्ती क्या होता है को इस एक सब्सक्राइब बना है भलाई निष्था समझवता संपन भलाई भलाई आई आई निकल रहा है निष्था में तो निकल नहीं रहा है समझवता भी में निकल रहा है संपन में भी नहीं निकल रहा है तो जायर सी बात है गाईज कि इसमें जो भलाई है ना इसमें आई प्रते निकल रहा है तो चक्के छोड़ाना, पानी पानी होना, लोहे के चने चबाना, आखों का तारा, बताएए क्या अंसर होगा, किस मुआवरे का अर्थ है परेसान करना, तो जोवी बच्चे, ऑप्शन अमर एक ही ओर जा रहे हैं, वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, चक्के छोड़ाना, माल लेजिए, ऑप्शन से में हो, नाक में दम करना, तो आप इस पर बेटिक कर सकते हैं, अगला कोशन देखेगा, सभी बच्चे, यह किताब रमेश को दे दो, इस वाक्त में प्रियुक्त कारक विवक्ती है, संपर्दान, अधिकरन, करन, या कर्म, बताए क्या अंसर होगा, यह किताब रमेश को दे दू काम सा कारख होगा अब देखे ध्यान परोग मेरी बात को सुनेगा इसमें जो मिन कौमन भू है को साधाने कर्म को करण के द्वारा संपर्दान के लिए अपाधान अब लोगों बच्श्बन काफी बार पड़ा होगा सब्सक्राइब आपको याद हो तो याद कर लेजिए तो करता ने कर्म को कर्म को निकल रहा है तो कर्म आजाएगा आपका तो डी ऑप्शन जो आपका क्रेक्ट हो जाएगा ठीक है नाया स्कॉशन देखेगा चंद्रमुक सब्द में प्रियुक्त समास क्या होगा अब बैबाव करमदार दिगू या द्वंध चंद्रमुक सब्द में प्रियुक्त समास क्या होगा जल्दी से आंसर दीजे सवी बच्चे तो यहाँ पर हो जाएगा करमदार समास यानि वी ओप्षन जो आपका करेक्ट हो जाएगा बात करेंगे नैस कोईशन की अगला कोशन देखेगा सभी बच्चे आकर्षन का विप्रित आर्थक सब्द क्या होता है संगर्षन, विकर्षन, प्रकर्षन, अनकर्षन विप्रित आर्थक सब्द यानि विलोमशद भी कह सकते हैं आप लोग तो इसका विप्रित आर्थक सब्द होता है विकर्षन, यानि वी ओप्षन जो आपका करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखेगा बहुत तेज बरसा हो रही है इसमें प्राविवेशन कौन सा सब्द है बहुत तेज बरसा हो रही है तो बरसा बहुत तेज हो रही है न तो यहां पर प्राविवेशन सब्द कौन सा सब्द होगा बहुत हो जाएगा यानि वी ओप्षन जो आपका क मद्द काल में कावे भासा के रूम में सरवादिक प्रचलित बोली कौंसी थी ब्रज भासा यानि सी ओप्सन जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन क्या है गाइस कि धाका उच्चारन इस्थान क्या है कंठ तालू ओष्ट दंत धाका उच्चारन इस्थान क्या होगा देखिए का खा गा गा कंठ पा फा पा फा बा भा और मा ओष्ट हो जाएगा तालू ता इदंतत हो जाएगा यह हो जाएगा आपका दंत तो डी ओप्सन जो आपका करेक्ट हो जाएगा यहां से एक कोशन पूछा जाएगा इसे आप देखका ज़रू जाएगा अगला कोशन क्या है कुछ लड़कियां आ रही है इस वाक्ट में कौन सा विशेशण है सर्वनामिक गुणबाचक परिवाणबाचक संख्याबाचक यह आचका का लाश कोशन रहेगा कुछ लड़कियां आ रही है कोई कंफर्म नहीं कि कितनी लड़कियां आ रही है दस भी हो सकती है बीस भी हो सकती है तीस भी हो सकती है कोई संक्यान नहीं है तो कुछ लड़कियां आ रहे तो यह आ जाएगा संक्या बाची सब्द यानि D-Option जो आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो आज की स्क्राश में आप लोगों ने PTT 24 की परिच्छा के लिए जनरल हिंदी के एकोल 50 questions डिसकस की हैं 50 में आपको 45 questions के सही जवाब बताने थे तो 50 में आप लोगोंने कितने questions के सही जवाब बताएं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो